लीजिए सुनिए आचार्य चतुरसेन शास्त्री के लिखे उपन्यास। Vayam Rakshamah का पांचवां भाग, प्रलय, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। मसीह से लगभग बत्तीस सौ वर्ष पहले ये जगत विख्यात प्रलय हुआ था, जिसका वर्णन संसार की सब प्राचीन पुस्तकों में है। इस प्रलय का वर्णन हमारे ब्राह्मण ग्रंथों तथा पुराणों में तो है ही, प्राचीन पर्शिया के इतिहास लेखक जेनेसिस ने भी इस संबंध में बहुत कुछ लिखा है। ये प्रलय संभवतः वर्तमान मेसोपोटामिया और पर्शिया के उत्तर पश्चिम प्रदेश में हुआ था। पाठक यदि नक्शे में ध्यान से देखेंगे तो उन्हें पता लगेगा कि पर्शिया का ये भाग दक्षिण में फारस की खाड़ी और उत्तर में काश्यप सागर से दबा हुआ है। पर्शिया के पश्चिमोत्तर कोण में जो आर्मीनिया प्रदेश है, वहाँ के बर्फीले पर्वतों से फरात नदी निकलकर मेसोपोटामिया में आई है, जो मेसोपोटामिया की खास नदी है। ये नदी बहुत बड़ी और विस्तार वाली है। मेसोपोटामिया में और भी नदियाँ हैं। शतुल अरब ऐसी नदी है जिसमें समुद्र में चलने वाले जहाज़ आ जा सकते हैं। कहते हैं प्राचीन बसरा नगर, जो ईसा की छठी या सातवीं शताब्दी में बसाया गया था, उसमें एक लाख बीस हज़ार नहरें थीं, जिनमें नावें चलती थीं। इससे हम समझ सकते हैं कि ये नदियाँ समुद्र के समान ही गहरी और बड़ी थीं। संभवतः बर्फ़ के बाँध टूटने से इसी दजला नदी में बाढ़ आई और उस प्रदेश को, जो फारस की खाड़ी और काश्यप सागर के बीच है, समूचा डुबो दिया। इस भूस्थल में कुछ ऐसे स्थल थे जो समुद्र तल से अठारह हज़ार फुट तक ऊँचे थे। वहाँ संभवतः जल नहीं पहुँचा, परंतु वृक्ष, वनस्पति और मनुष्य पशु पक्षी इस देश के भी नष्ट हो गए। पैलेस्टाइन का वो भाग जो फारस की खाड़ी के पश्चिम दक्षिण है, समुद्र तल से केवल छह हज़ार फुट ऊँचा है, वो सर्वथा जलमग्न हो गया और वहाँ के सब जीव जंतु वनस्पति नष्ट हो गए। ये नष्ट होने वाली जाति अर्राट थी, जो महाराज अत्तराती जानंतपति की वंशज थी। दक्षिण रूस का नाम उन दिनों उत्तर मद्र था। यहीं से मद्र मेडेज ईरान में आए थे। उनके वंशधर महारथी शल्य मद्रपति महाभारत संग्राम में सम्मिलित हुए थे। इस प्रलय में सारा ईरान जलमग्न हो गया और वो मृत्युलोक बन गया। उस प्रलय का कारण वहाँ के किसी ज्वालामुखी का विस्फोट था। ज्वालामुखी के विस्फोट से बर्फ़ की चट्टानें टूट गईं और दजला नदी का उद्गम, काश्यप सागर और फारस की खाड़ी, इन सबने मिलकर ईरान को जलमग्न कर दिया।
काश्यप सागर प्रदेश का एक स्थान बाकू है, जहाँ अब भी पृथ्वी से अग्नि निकलती है। इस अग्निदृश्य को देखने सिकंदर भी गया था। ये अग्निदृश्य संभवतः उसी ज्वालामुखी के विस्फोट का अवशेष है। शतपथ ब्राह्मण में तथा मत्स्य पुराण में इस प्रलय की जो घटना वर्णित है, उसमें लिखा है कि मनु के हाथ एक मछली मत्स्य लगी, जिसने उसकी रक्षा की। इस मत्स्य का भी इतिहास सुनिए। ये मनु संभवतः मनु अभिमन्यु या उसके वंशधर थे। बाइबिल में तथा अवस्था में इसे नूह का नाम दिया गया है। बेबीलोनियन दंतकथा के अनुसार प्रलय से पूर्व वेविलोनिया में मत्स्य जाति के लोगों का ही राज्य था। ये प्राचीन जाति चिरकाल से उस देश पर शासन करती थी। ये जाति प्रसिद्ध नाविक थी। प्रलय के समय मन्यु ने इसी जाति के किसी नेता की सहायता से अपने परिवार की प्राण रक्षा की होगी। मन्यु ने सुशा नगरी बसाई और उसे अपनी राजधानी बनाया था। पुराणों तथा प्राचीन पर्शिया के इतिहासों में इस पुरी के वैभव का बड़ा भारी वर्णन है। ये प्रसिद्ध नगरी बेरखा नदी के तट पर थी, जो उस काल में सभ्यता का केंद्र थी। संभवतः सुशा तक प्रलय का जल नहीं पहुँचा। फिर भी नगरी प्रलय के बाद उजड़ गई। बहुत लोग मर गए, शेष उसे छोड़कर चले गए। इस उजड़ी हुई नगरी पर धूल के स्तर जमते चले गए। कालांतर में ये स्तर पाँच फुट मोटा हो गया। अभी आप सुन रहे थे आचार्य चतुरसेन शास्त्री के लिखे उपन्यास, Vayam Rakshamah का पांचवां भाग, प्रलय, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।